Hello hello viewers, welcome to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी ring pay later bank transfer charges कितना होता है, वो मैं डिटेल्स में बोलूँगी, तो फुल वीडियो देखना क्योंकि पार्ट पार्ट वाइज है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो व्यू बिल डिटेल्स में यहाँ पर आप देख पा रहे हो टोटल लिमिट कितना था, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक लिमिट था। तो यहाँ पर खर्च कितना हुआ है, टोटल स्पेंड्स कितना हुआ है, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड समथिंग इतना स्पेंड हुआ है। उसके बाद इंटरेस्ट कितना लगा है, वन नाइन एट। और ट्रांजैक्शन फीस आप देख पा रहे हो दो हज़ार दो हज़ार दो हज़ार दो हज़ार थ्री टू फोर ऐसा समथिंग ट्रांजैक्शन फीस है। मतलब ट्रांजैक्शन फीस हाई है, आप समझ पा रहे हो। आप जितना लिमिट यूज़ करोगे उससे टू थाउजेंड तक या वन फाइव ज़ीरो ज़ीरो आपको इंटरेस्ट देना, इंटरेस्ट नहीं ट्रांजैक्शन फीस देना पड़ेगा। बट ये आपको जो बैंक ट्रांसफ़र फीस होता है वो आपको पहले ही नहीं देना पड़ेगा, पहले पेमेंट में नहीं। जो आपको रिंग में एक लिमिट मिलेगा ना, मतलब सोचिए आपका छब्बीस हज़ार तक लिमिट मिला है एक, ठीक है, तो उसको आपको जब आप उस अमाउंट को ट्रांसफ़र करने जाओगे आपके बैंक अकाउंट में, तो वो अमाउंट जो छब्बीस हज़ार है वो अमाउंट आपके अकाउंट में ही क्रेडिट होगा। उस टाइम कुछ भी ट्रांजैक्शन फीस नहीं लगेगा, बट repayment के टाइम आपको ये फीस देना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो छब्बीस हज़ार लिमिट है तो छब्बीस हज़ार ही यूज़ हुआ है। तो उसके बाद इंटरेस्ट कितना लगा है, दो हज़ार समथिंग, दो हज़ार नहीं तीन सौ तीन सौ सात समथिंग इंटरेस्ट लगा है। और ट्रांजैक्शन फीस आप देख पा रहे हो टू ट्रिपल फोर देख पा रहे हो, दो हज़ार समथिंग। और टोटल पेमेंट कितना करना पड़ा है, twenty eight thousand seven hundred fifty one rupees payment करना पड़ा है। मतलब ट्रांजैक्शन फीस दो हज़ार दो हज़ार समथिंग, दो हज़ार से ऊपर, और इंटरेस्ट भी चार्ज तीन सौ समथिंग। और यहाँ पर आपका टोटल स्पेंड हुआ है, मतलब आपने यूज़ किया है ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड तक आपने खर्च किया है, ठीक। अभी मैं आपको नेक्स्ट जो और एक ट्रांजैक्शन है उसके बारे में बोलूँगी। तो ये तो आपने देख लिया है छब्बीस थाउजेंड का जो लिमिट मिला है उसका transaction details, transaction fees, interest कितना पड़ता है वो आपने देख लिया है। अभी नेक्स्ट जो है इसमें देखिए आप, यहाँ पर आप देख पा रहे हो टोटल अमाउंट पे कितना करना पड़ा है, थर्टी वन थाउजेंड तक पेमेंट करना पड़ा है। तो यहाँ पर भी सेम ही है, छब्बीस हज़ार लिमिट मिला है। वो जो छब्बीस हज़ार लिमिट को जब आप यूज़ कर लोगे उसके बाद इंटरेस्ट देखिए, इंटरेस्ट कितना है, दो हज़ार तक इंटरेस्ट।
और ट्रांजैक्शन फ़ीस तो दो हज़ार दो हज़ार फाइव हंड्रेड तक। तो आप समझ पा रहे हो, कभी कभी जब आपको ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड तक लिमिट मिलता है ना, तो कभी आपको टोटल repayment अमाउंट आपको पे करना पड़ता है ट्वेंटी एट थाउजेंड तक पेमेंट करना पड़ता है, और कभी कभी थर्टी वन थाउजेंड तक चला जाता है। इसका कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। ये कभी कभी हाई हो जाता है और कभी कभी लो हो जाता है। ये जो इंटरेस्ट है, कभी इंटरेस्ट तो कम लगता है और ट्रांजैक्शन फ़ीस तो उतना ही रहता है, ट्रांजैक्शन फ़ीस तो उतना ही रहता है, बट इंटरेस्ट बहुत कभी कभी बढ़ जाता है और कभी कभी लो हो जाता है। तो सेम ही अमाउंट मैंने जब खर्च किया है उसके बावजूद भी मुझे यहाँ पर थर्टी वन थाउजेंड तक पेमेंट करना पड़ा है और एक बार ट्वेंटी एट थाउजेंड तक पेमेंट करना पड़ा है। तो आप समझ चुके हो। और जब आप लिमिट को बैंक ट्रांसफ़र करोगे उस टाइम कोई charges नहीं देना पड़ेगा, जब आप repayment करोगे उस time transaction fees and interest आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। बैंक ट्रांसफ़र में कोई आपको charges नहीं।